नमस्कार स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारी चैनल में दोस्तो दिससालियान का केस आपको याद होगा दिससालियान को लेकर ये कहा जा रहा था कि दिससालियान को बहुत ही बेरहमी के साथ खतम किया गया और इसी वज़े से दिसासालियान आज इस दुनिया में नहीं हैं लेकिन इसी बिच में आपको बता दू कि दिसासालियान केस को लेकर एक बहुत बड़ी खवर सामने आ रही है CBI ने दोस्तों इस केस में पूरी तरह से किलियर कर दिया है कि दिसा सालियान के साथ क्या हुआ था और किस वज़े से दिसा सालियान ने इस दुनिया को छोड़ा जिहां आपको बता दे दिवेंगत एक्टर सुसान सिंग राजपूत की पूरू टैलेंटिड मैनेजर दिसा सालियान के साथ हुई घटना के मामले में अब CBI ने एक बहुत बड़ा खुलासा किया है केंदरी जांच ब्यूरो की जांच में पाया गया है कि मुंबई की दिसा सालियान के साथ जो खुछ भी हुआ वो सिरफ और सिरफ एक दुर घटना था बतादे 2020 में दिसा के साथ ये घटना हुई थी बैमानी और कवर अपके कई आरोपो के बाद ये घटना विवाद इसपद हो गई थी 28 वर्सिये दिसा ने अपने करियर में कई सितारों का परबंधन किया था विसेस रूप से सुसान सिंग राजपूत बता दे कि सुसान सिंग राजपूत के साथ हुई घटना के एक हपते से कम समय में ही वो भी इस दुनिया को छोड़ कर चली गई दिससालियान के साथ हुई घटना को लेकर कोई अलग प्राथमी की या सिकायत नहीं कराए गई थी सीबियाई ने सुसान सिंग राजपूत के साथ हुई घटना मामले में जाच की थी सीबियाई से लेकर परवरतन निदिसालाया और नार्कोटिक्स कंट्रोल वीरो तक कई केंद्रिये जाच एजेंसियों में जाच की गई थी तो जिस तरह से दोस्तों दिसासालायान को इस दुनिया से अलविदा किया गया उसके बाद इस केस में बहुत बड़ा खुलासा हुआ है लगातार लोग ये कह रहे थे कि दिसासालायान के साथ बहुत बेरहमी के साथ इस कांड को अंजाम दिया गया है लेकिन फाइनली और आखिरकार CBI का बयान आया है और CBI ने कहा है कि दिससालियान के साथ कुछ भी नहीं हुआ था तो यही था वीडियो में वीडियो को लाइक करना इसे और लोगों के साथ सेर करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना धन्यवाद धन्यवाद